CBI के शिकंजे में फंसे यूपी के भैया जी Akhilesh Yadav सीएम बनेंगे या फिर जेल जाएँगे? अखिलेश राहुल का साथ क्या यूपी स्वीकारेगी? Akhilesh यादव पर क्या कहती है राजपुरोहित मधुर जी की भविष्यवाणी? देखिए सिर्फ Dharm Gyan पर। नमस्कार, Dharm Gyan के दर्शकों का स्वागत है। मैं हूँ आपके साथ KAVITA RANA. आज हमारे साथ मौजूद हैं राजपुरोहित मधुर जी। आपका स्वागत है सर।
नमस्कार।
24 के चुनाव से पहले यूपी की राजनीति दिन पर दिन गर्माती जा रही है और अब, अब तो देखिए सियासी माहौल, जो सियासी पारा है वो काफ़ी ज़्यादा चढ़ गया है, क्योंकि हाल ही में अखिलेश यादव को अवैध खनन घोटाले मामले में CBI ने समन भेजा है धारा 160 के तहत, और जिसके चलते 29 फरवरी को बतौर गवाह के तौर पे उनकी पेशी भी है। और ऐसे में एक तरह से देखा जाए तो अब उन पे ईडी का शिकंजा कस चुका है और अब सवाल उठता है कि क्या चुनाव से ठीक पहले ही अखिलेश यादव ने जो कांग्रेस के साथ जो गठबंधन कर लिया है 24 में मोदी मुक्त भारत के चलते, क्या उससे पहले ही वो जेल चले जाएँगे? क्या कहती है अखिलेश यादव की कुंडली, क्या कहते हैं उनके भाग्य के सितारे? 24 का चुनाव और 24 के चुनाव से पहले उनके सिर पर लटकती ईडी की तलवार, CBI जाँच एजेंसियों के घेरे में जो आ गए हैं, अब आगे क्या उनका भविष्य कहता है, आइए इसी पर चर्चा करते हैं राजपुरोहित जी से।
जी। हम्म हम्म।
बताएँ।
वस्तुतः देखिए ऐसा है, अखिलेश यादव जी की कुंडली,
हम्म।
कर्क राशि की कुंडली और वृश्चिक लग्न की कुंडली। कर्क राशि का स्वामी चंद्रमा, चंद्रमा भगवान शिव के कहीं न कहीं ललाट पर, मस्तक पर, उनके सिर पर सुशोभित होता है।
जी।
तो व्यक्ति के व्यक्तित्व में निखार तो बहुत ज़्यादा है, लेकिन वस्तुतः निर्णय जो होते हैं जीवन में, निर्णय बहुत महत्वपूर्ण होते हैं। यदि आपकी निर्णयात्मक स्थिति सही नहीं है तो आपके ग्रह गोचर सही होने के बावजूद भी आप सही रास्ते पर नहीं चल पाएँगे।
जी।
अखिलेश यादव में सामान्यतः 2017 में जो बुरी तरीके से जो हार उनको मिली, इतना कार्य क्षेत्र, इतना क्षेत्रफल फैला हुआ, इतना काम उन्होंने किया, सब कुछ अच्छा किया, धर्म के नाम पर उन्होंने अपनी राजनीति बहुत गंदी तरीके से सेकी।
जी।
सबसे पहला परिणाम तो उसको देखने को मिला प्रदेश में। दूसरा, ये ग्रह गोचर में उतनी ही अनुकूलता थी जितने में वो सत्ताधारी बने थे।
जी।
वस्तुतः दसम भाव का मालिक सूर्य, राजनीति का कारक, अगर व्यक्ति की कुंडली में सूर्य की प्रभुता नहीं है तो वो राजनीति में शून्य है।
हम्म।
वस्तुतः उस दसम भाव से हट करके जब वो अष्टम भाव में सूर्य प्रवेश किया उनकी कुंडली में, अष्टम भाव में प्रवेश करने के बाद से ही सूर्य का प्रभुत्व समाप्त होने लगा।
जी।
और ऐसे में पिता का चले जाना, जब पिता चला जाता है तो आप समझिए कि एक बालक को जब आसमान में उछाला जाता है तो उस बच्चे को ये पता होता है कि नीचे खड़ा मेरा पिता कहीं ना कहीं उसे पकड़ लेगा और वो नीचे नहीं गिरने पाएगा। तो ये इनको विश्वास था कि इस प्रदेश की जनता हमारे पिताजी का इतना प्रभुत्व है कि मुझे नकारेगी नहीं, और उसका उन्होंने लाभ भी लिया।
जी।
केतु, चंद्रमा, बुध तीन ग्रहों की युति साथ थी, पिता का सहयोग था, उनका आशीर्वाद था, अच्छा था, सब कुछ उसका प्रताप और प्रभाव सब कुछ मिला। वस्तुतः अब 2027 का जो समय आएगा, 17 से 27 ये जो सफर था, अब इस 17 से 27 के सफर में उन्होंने पांच सीटें निकाली थी अपनी, यही था, पांच सीटें लगभग निकाली थी जी 19 के लोकसभा में।
हम्म। उन्नीस के लोकसभा में। जी।
तो वस्तुतः देखिए ऐसा है, राजनैतिक सितारे जब बुलंदियों पर जाते हैं तो मानव के मन में आप कैसे घुसते हैं। मानव के मन में घुसने के लिए कार्य क्षेत्र, कार्यशैली, धर्म के प्रति आपकी दृढ़ता क्या है, अखंडता क्या है, आप कितना अच्छा धर्म के लिए आप प्रेरित हो सकते हैं, पूरे समाज में आप देखे जाते हैं, समझे जाते हैं, सोचे जाते हैं, विचारे जाते हैं, तब जाकर के आप एक नेता चुने जाते हैं। आपके जो राशि हैं, राशि स्वामी चंद्रमा है, चंद्रमा मन का कारक होता है, चंद्रमा स्त्री कारक होता है। डिम्पल जी इनकी धर्म पत्नी है, डिम्पल जी के कहीं ना कहीं प्रताप से इनका जो अभी का प्रभुत्व चल रहा है वो अभी मौके का है। उसका कारण चंद्रमा स्त्री कारक भी है, चंद्रमा बहुत छलिया ग्रह है और चंद्रमा जब मन का कारक होने के नाते आप मन में कितना उतर पाते हैं, ये आप स्त्री से अर्थात उनकी पत्नी से वो चीजें उनको लेकर के चलते हुए दिखाई पड़ रही हैं।
जी।
तो ऐसे में कुंडली का जो व्यक्तित्व कहता है, कुंडली के व्यक्तित्व के आधार पर यदि देखा जाए तो 2024 का ये जो चुनाव है लोकसभा का, बहुत अच्छा परफॉर्मेंस नहीं रहेगा, लेकिन अखिलेश की कुंडली में सितारे अभी भी बुलंद हैं और भविष्य में यह भी तय है कि कुंडली के आधार पर ही देखा जाए यदि तो अखिलेश दोबारा से भी भविष्य में मुख्यमंत्री बनेंगे और एक अच्छी पोस्ट पे जाएंगे।
हम्म।
वस्तुतः कुंडली के आधार पर ग्रह तो चल रहे हैं, लेकिन आपका जो निर्णय है वो निर्णय आपको गर्त में ले जाने का काम करता है। आप जानते हैं कि प्रत्येक मानव धर्म से जुड़ा हुआ है, धर्म संस्थापनार्थाय संभवामि युगे युगे।
जी।
यदुकुल में आपका जन्म हुआ है, भगवान कृष्ण आपके सारथी इसलिए नहीं बन पा रहे हैं क्योंकि आप धर्म को धारण नहीं कर रहे हैं। आप तो उस वाले समाज में चले जाते हैं जहां सफेद वाली टोपी पहन करके और वो दूसरा पढ़ा जाए, जबकि वो भी अपने ही हैं।
हम्म।
प्रत्येक वृक्ष में डालियां अलग हो सकती हैं, फल एक ही प्रकार के, कोई थोड़ा खट्टा होता है, कोई बहुत मीठा होता है।
जी।
सनातन की शाखा है, धर्म के नाम पर लोग बटे हुए हैं, हैं सब सनातनी, एक ही जड़ है, सबका मूल जड़ है भारतवर्ष, भारत माँ की सभी संतानें हैं, सब सनातनी हैं, एक ही सूत्र में बंधे हुए हैं सब। वस्तुतः केवल समय और सत्ता ऐसी थी कि उनको स्थान परिवर्तन कर लेना पड़ा। वो दोबारा अपने स्थान पर आना चाहते हैं, लेकिन उस स्थान पर आने के लिए जननायक तो हो
हम्म।
जो उनको मोटिवेट करके ले आए।
जी।
उस जननायक की तलाश में वो प्रत्येक मानव भटक रहा है। अब जनता का नायक चुनने के लिए चाणक्य जैसा किसी न किसी को आना पड़ता है कि जब वो अपनी शिखा खुल जाती है तो चंद्रगुप्त मौर्य को ला करके बिना जातिवाद के स्थापित कर देता है।
जी।
तो ऐसी परंपरा में अभी आप देखिए, भारतीय जनता पार्टी में एक से एक बड़े से बड़े सत्ताधारी बैठे थे, लेकिन एक उठ करके गुजरात से आकर के यहाँ मुख्यमंत्री प्रधानमंत्री बन गए। आज पूरे विश्व में, पूरे राष्ट्र में आप देख रहे हैं सनातन का परचम, जहां कोई नहीं, पूरे उत्तर प्रदेश में देखा जाए, पूरे भारतवर्ष में देखा जाए तो मुसलमान अत्यधिक प्रेरित हो रहे हैं और उनको इस चीज की ग्लानि भी महसूस होती है कि वास्तव में हमारे पूर्वजों ने ये गलती की, आज उसका सुधार हो रहा है, कोई ऐसा आया।
हम्म।
तो अखिलेश की प्रतिभा यदि देखी जाए, जिस समय वो धर्म को धारण कर लेंगे, जिस समय शिव की शक्तियां उनके साथ जुड़ जाएंगी, जिस समय वो धर्म को अपने जीवन में उतार लेंगे, उसी समय शिव स्वयं राम राम जपते आगे बढ़ जाएंगे, क्योंकि शिव के आराध्य राम हैं और चंद्रमा मन का कारक है।
जी।
चंद्रमा शिव के ललाट पर विराजमान है।
जी।
कर्क राशि के जातकों के लिए, अखिलेश के लिए ये महत्वपूर्ण विषय होता है कि यदि आप शिव की उपासना करेंगे तो आपके सितारे सदैव बुलंदी पर रहेंगे। आप इतने आसानी से हार मानने वाले व्यक्तियों में से नहीं हैं।
जी।
लेकिन जब जब शिव के आराध्य राम हैं, आप राम को दरकिनार करके आप आगे नहीं बढ़ पाएंगे, आप भटक जाएंगे। आपका निर्णय, आपका अभिमान, आपका ईगो, ये कहीं ना कहीं आपको गर्त में ढकेलने का काम करेगा।
आपने यहाँ कहा कि भविष्य में अखिलेश यादव मुख्यमंत्री बनेंगे।
हम्म, बिल्कुल।
मैं आपसे ये जानना चाहूँगी, सत्रह से पहले 2013 में जनता ने उन्हें मौका दिया, सत्ता पर बिठाया।
हम्म। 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 बिल्कुल। हम्म।
उसके बाद जो उन्होंने काम किया पाँच सालों में, उसको देखते हुए ना सत्रह में मौका मिला, ना बाईस में यूपी की जनता ने उन्हें मौका दिया, उन्नीस में भी बस पाँच सीटें उनके परिवार के सदस्य निकाल पाए।
हम्म। हम्म। हम्म।
यहाँ गठबंधन जब जब उन्होंने किया है, उस गठबंधन का फायदा नहीं उठा पाए।
हम्म।
फिर चाहे वो गठबंधन उन्होंने उन्होंने कांग्रेस के साथ मिलकर किया हो, आपकी बसपा मायावती के साथ कर मिलकर किया किया हो, या अब दोबारा जो उन्होंने कांग्रेस के साथ गठबंधन कर लिया, तो गठबंधन का फायदा अखिलेश यादव क्यों नहीं उठा पाते हैं?
हम्म। हम्म।
क्या इसके पीछे का कोई आपको लगता है कोई ऐसे ग्रह गोचर या कोई ज्योतिष पहलू इसके पीछे है?
देखिए, व्यक्ति का जो व्यक्तित्व होता है वो राशि से होता है और राशि में जब व्यक्ति की कर्क राशि होती है तो कर्क राशि का स्वामी चंद्रमा मन का कारक होता है, अपने मन के अधीन व्यक्ति को रखता है।
जी।
तो वस्तुतः इनका जो निर्णात्मक स्थिति है वो बहुत ठोस रहती है।
जी।
ये अपनी जगह से, अपने विचारों से, अपने निर्णयों से हटना नहीं चाहते।
हम्म।
जो कि विपक्ष इनका जो सहयोग दे रहा होता है उसको वो चीजें रास नहीं आती। और ये मानव जाति का स्वभाव है कि अपने निर्णयों पर अडिग रहना, तो इसके कारण से इनको गठबंधन का कभी लाभ नहीं मिल पाया।
जी।
मुझे लगता है कि यदि अपने जीवन में ये धर्म को, सनातन को धारण करके यदि चलें, जैसे मैं ये भविष्यवाणी कर रहा हूँ कि आगे मुख्यमंत्री ये बनेंगे, तो हो सकता है कि आगे बीजेपी ज्वाइन कर लें तब मुख्यमंत्री बने, लेकिन बीजेपी नहीं ज्वाइन करेंगे अगर अपनी ही पार्टी में आगे, क्योंकि पहले मुलायम सिंह यादव थे, मुलायम से माँ से सिंह राशि होती है, सिंह अर्थात गर्जना करता हुआ व्यक्ति समाज में चल रहा है, लेकिन अब उनके पिता के रूप में शिवपाल आ गए।
हम्म। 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 जी। हम्म।
अब शिवपाल से कुंभ, सा से कुंभ राशि आ रही है, कुंभ अर्थात घड़ा, यानी कि आपका क्षेत्रफल कितना भी हो एक जगह सिमटा हुआ है।
हम्म।
तो मायने ये रखता है कि आपका संरक्षण कैसा है, आपका पीछे से सपोर्ट कैसा मिल रहा है, व्यक्तित्व कैसा बन रहा है आपका।
हम्म।
तो ऐसे में जो पिता रूपी जो आशीर्वाद जो एक वो प्राप्त होना चाहिए, जिससे जनमानस में एक पुनः नींव स्थापित हो सके, उठ सके ये, तो वो सूर्य वाला प्रताप नहीं मिल रहा है। सूर्य का प्रताप पाने के लिए शिव की उपासना इनकी आवश्यक है और शिव की उपासना के साथ साथ अपने निर्णात्मक स्थिति में विनम्रता को ले आएंगे।
इनके लिए बहुत ज़रूरी है। हम्म।
विनम्रता में जब तक राम को नहीं, राम को नहीं धारण करेंगे तब तक विनम्र नहीं होंगे। कैसे? राम को धारण करने के लिए उस समय आप देखिए, भगवान शिव और माता सती कथा प्रसंग सुन करके लौट रहे थे और भगवान राम नर के रूप में जंगल में विचरण कर रहे थे। हे खग मृग हे मधुकर श्रेणी, तुम देखी सीता मृग नयनी, सीता को ढूंढ रहे थे।
हम्म। जी।
लेकिन उस समय माता सती ने भूल बस, अज्ञानता बस सीता का रूप धारण करके राम के सामने गई। विनम्रता देखिए, भगवान राम ने वहां आश्चर्यचकित होकर के उनको मां बोल करके प्रणाम किया।
जी।
तो ये राम के आचरणों को जब जब आदर्शों को व्यक्ति उसका पालन करता है तो वो कहीं ना कहीं जीवन में अपने व्यक्तित्व में बहुत निखार लाता है। लेकिन जहां ये परिस्थिति, माँ नहीं माँ तो पिता नहीं देवा, साधु सन करवावें, साधु संतों की कोई, अब देखिए वो कार सेवकों के ऊपर जो गोलियां चली थी उसका प्रभुत्व जो है, प्रभुत्व इसीलिए तो नष्ट होता चला जा रहा है। जब जब आप, हमें लगता है कि आने वाले कुल में इनकी पीढ़ियों में अखिलेश यादव आदि तमाम प्रकार के जो इनके जनमानस में पैदा हो रहे हैं, जो इनके परिवार में, उन वंश वंशावलियों को जाकर के नतमस्तक होकर के माफी मांगनी चाहिए इस विषय पर।
हम्म।
प्रभु राम जब माफ कर देंगे तो जनता माफ कर देगी, लेकिन जब राम स्वयं नहीं माफ कर रहे हैं, तुम उन्हीं के भक्तों के साथ अन्याय किए और अन्याय पर अभी भी वही चोला पहन करके आप चल रहे हैं।
अभी भी उनके नेताओं का सनातन के खिलाफ अपमानजनक टिप्पणियां आती रहती हैं।
हाँ, तो अब देखिए जो है नेता लोग ऐसे, तमाम प्रकार के ऐसे मूर्खानंद हैं जो कि सनातन पर बार बार वार करते हैं, और ऐसी परिस्थितियों में व्यक्ति का जब उत्थान होने लगता है तो वो पतन पर चला जाता है।
हम्म।
तो मुझे लगता है कि अपने निर्णात्मक स्थिति में अभी कुछ लोग इनकी पार्टी में ऐसे थे जो रामचरितमानस, भगवान राम आदि आदि पर तमाम प्रकार की अभद्र टिप्पणियां।
जी।
दक्षिण में एक बैठा हुआ है जिसके पिता का नाम आप समझेंगी सुनेंगी तो उसके पिता तो साक्षात उसका ईश्वर से संबंध नाम रखता है, उदयनिधि।
हम्म।
हाँ, उदयनिधि।
जी।
तो आप देखिए, लेकिन अब वो वही है कि अ, अ, उसकी विचारधारा जो है फादर वाली विचारधारा भरी पड़ी है दिमाग में।
हम्म।
तो फादर वाली विचारधारा, चादर वाली विचारधाराओं से जब आप हटेंगे तो आपका विकास पुनरुत्थान अवश्य ही होगा। उत्तर प्रदेश की सरकार में Akhilesh यादव जी को आने के लिए धर्म को धारण करना होगा। शिव के आराध्य राम है, राम के प्रति उनको आस्थावान होना होगा, स्त्री का सम्मान करना होगा। स्त्रियों के सम्मान के साथ साथ अपने जो विपक्ष, प्रतिपक्ष या फिर अपने ही साथ लिए हुए नेताओं के प्रति जो उनको उदार होना होगा, और उस उदारता में उनके जो निर्णय हैं वो समाज में हितकर साबित होंगे।
जी।
तो निर्णय पर सारी चीजें टिकी हुई हैं।
टिकी हुई। लेकिन अभी की जो सबसे बड़ी जो मुसीबत उनकी बनी हुई है, CBI की तरफ से, जांच एजेंसी की तरफ से जो जो उन्हें समन भेजा गया है, आपकी 29 फरवरी को उनकी पेशी है, तो मैं जानना चाहती हूँ आप क्या कानूनी पचड़ों में भी फंसेंगे?
हम्म। हम्म हम्म। हम्म। कानूनी पचड़ों में अभी फंसने की स्थिति बहुत ज़्यादा तो नहीं है, लेकिन वस्तुतः लपेटे में आएंगे नेताजी।
हम्म।
उसका कारण ये है कि शनि और केतु दोनों एक साथ चल रहे हैं उनकी कुंडली।
चुनाव से पहले ही जेल अ, जेल की चौखट तक पहुंच पाएंगे?
देखो ऐसा है, जैसे व्यक्ति जब कारागार में तब जाता है जब वस्तुतः उसके ग्रह गोचर बहुत ज़्यादा ही गड़बड़ हो और जब उसने अनैतिक कार्य किया हो।
हम्म। जी।
अनैतिकता तो व्याप्त ही है।
हम्म।
जहां व्यक्ति का विकास होता है, जैसे भूमि से वृक्ष निकला तो कोई बट वृक्ष निकल गया, कोई वृक्ष ऐसा है कि बबूल का निकल गया तो अब बबूल वाले वृक्ष में आम खोजोगे तो कहाँ से मिलेगा। तो ऐसी सिचुएशन भी बन रही है कि जेल जाने की नौबत तो अभी नहीं आएगी, लेकिन वस्तुतः किए गए कर्मों का फल भी तो प्राप्त होता है।
हम्म।
और आप समझिए, जैसे अभी चुनाव है तो चुनाव को ऐसे देख लीजिए कि सूर्य निकल रहा है, अब सूर्य की किरणें पूरे संसार को प्रकाशित कर रही हैं, तो ऐसे में पुष्प विकसित हो रहा है।
जी।
तो अब क्या है कि राजनीतिक मंच सज रहा है, चुनाव आ गया है, अब आप मनु जनमानस में अब आप अपने आप को कहीं ना कहीं स्थिर लाने के लिए, सबके मन में व्याप्त होने के लिए कार्य कर रहे हैं।
जी।
तो ऐसे में किए गए कर्मों का उजागर हो जाना यानी कि आपके व्यक्तित्व का हनन हो रहा है। तो व्यक्तित्व का हनन इसलिए हो रहा है क्योंकि आपके व्यक्तित्व में खोट है, आपने ऐसे कृत्य किए।
हम्म।
तो केतु और चंद्रमा के एक सूत्र में आने के कारण शासनिक विधिक कार्यवाही इनके साथ हो सकती है। ये निसंकोच हो सकती है क्योंकि ज्योतिषीय गणना ये चीजें बता रही हैं।
इसीलिए मैं बार बार कह रहा हूं कि इनको ये निर्णात्मक स्थिति में सुधार लाने की बहुत बड़ी आवश्यकता है। जी।
चलिए, अब तो ये वक्त बताएगा कि अब यूपी की जनता अपने भैया जी को यानी कि अखिलेश यादव को अब कितना पसंद करती है चुनावों को लेकर भी, और जिस तरह से जांच एजेंसी अब उन पर बैठ गई है तो उसका भी अब क्या आगे नतीजा देखने को मिलेगा। मुझे और आचार्य मधुर जी जी को दीजिए इजाज़त। नमस्कार।
नमस्कार।